Welcome to my channel Kesar and Cocoa. Hope you are fine and doing well. रोज़ रोज़ अपने बच्चों को टिफ़िन में क्या देना, अपने फैमिली मेंबर्स के लिए एक हेल्दी और nutritious breakfast बनाना, ये हर हाउसवाइफ के लिए एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। तो चलिए आज इसे सॉल्व करते हैं झटपट से बना के मखाना और मूंग दाल के पैनकेक्स या चिल्ला। सबसे पहले मैंने यहाँ पे ली है पौना कप या थ्री फोर्थ कप जितनी मूंग दाल और उसे हम एक बर्तन में अच्छे से धो लेंगे। ठीक से धो के हमने यहाँ पे उसका सारा पानी निकाल दिया है और फिर हम उसमें डालेंगे मखाने। मखाने हर जगह बहुत इजीली अवेलेबल है और इसके हेल्थ और न्यूट्रिशन बेनिफिट्स के बारे में हम सबको पता है। तो दो कप मखाने लिए हैं और इसे हम भिगाएँगे सोडा में। ये जो सोडा वाटर मिलता है बाहर हमें हमें उसमें उसे भिगाना है। अगर आपको लगे कि और थोड़ा सा लिक्विड यानी कि पानी चाहिए भिगाने के लिए तो आप ऊपर से और घर का सादा पानी भी डाल सकते हैं। मेरे पास भी ज़्यादा सोडा नहीं था तो मैंने ऊपर से थोड़ा बहुत उसमें अपना घर का पानी डाला है। छः से सात घंटे के लिए मैंने इसे भिगा दिया था और फिर ये देखिए एक एक मूंग का दाना बहुत अच्छे से भीग गया है। ये सोडा वाटर में भिगाने से हमारा जो पैनकेक यानी कि छिल्ले का टेक्सचर है, वो बहुत स्मूथ और मुलायम हो जाएगा। अगर सोडा वाटर नहीं है तो डेफिनेटली आप रेगुलर पानी में भी इसे भिगा सकते हैं। पीसने से पहले हमने जिस पानी में इसे भिगाया था वो सारा पानी फेंक दिया था। आपको इसकी कंसिस्टेंसी ना मोटी रखनी है ना पतली रखनी है, बिल्कुल हम जैसे मूंग दाल छिलने के लिए रखते हैं, बिल्कुल आपको वैसी ही रखनी है। दाल पीसने में मैंने नियरली आधे कप से थोड़ा कम पानी यूज किया है। अब हम इसमें डालेंगे ढेर सारी सब्जियां। यहाँ पे मैंने डाला है दो टेबलस्पून कसा हुआ गाजर, दो टेबलस्पून पर्पल वाली बारीक कटी हुई गोभी, एक कटे शिमला मिर्च, दो से तीन टेबलस्पून हरे प्याज का सफ़ेद वाला पार्ट और दो से तीन टेबलस्पून जितना हरे प्याज का हरा वाला पार्ट। ऊपर से हम करेंगे Seasoning. यहाँ पे मैंने लिया है हाफ से वन टीस्पून जितनी अदरक मिर्ची की पेस्ट, हाफ टी स्पून जितना काला मिरी पाउडर, एक टीस्पून चाट मसाला और स्वाद अनुसार नमक। सारी चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। आप इसमें ओरिगेनो और पिज़्ज़ा Seasoning डाल के भी बच्चों के लिए थोड़ा ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ मेरा बेबी उत्तपम वाला नॉन स्टिक पैन। दो दो टेबलस्पून जितना मिक्सचर लेके मैं सब जगह स्प्रेड करूँगी। ऊपर से डालूंगी थोड़ी सब्जियाँ और थोड़ा सा तेल डाल के हम उसे ढक के रहने देंगे। फ्लेम हम यहाँ पर मीडियम टू लो रखेंगे। एक तरफ आपको इसे तीन मिनट के लिए पकाना है, ज़्यादा टाइम नहीं रखना है और फिर आप उसे फ्लिप करके और एक से डेढ़ मिनट के लिए पका लीजिए। सॉरी, थोड़ा सा रिकॉर्डिंग में इश्यूज होने की वजह से मैं वो पहले वाला शॉट कंटिन्यू नहीं कर पाई।
एनीवेज आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा कि ये आपको कैसे बनाना है। वापस हम दूसरी साइड फ्लिप करके उसे मैं दो मिनट के लिए पका लूँगी। तो गाइज़ ये मेरे जो मूंग दाल और मखाना के छिल्ले हैं, वे बहुत टेस्टी बने हैं और ये बहुत अच्छी तरह से पक्के बन गए हैं। ऊपर से मैं डालूँगी सॉस और उसे अच्छे से उस पर गार्निशिंग करूँगी और ढेर सारा चाट मसाला डालूँगी। ऊपर से और मैं डालूँगी हरा प्याज और हरे प्याज के हरे वाले पत्ते। तो गाइज़ ये देख लीजिए, बहुत ही झटपट से हमारी बहुत ही टेस्टी ब्रेकफास्ट रेसिपी रेडी हो गई है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इसे ट्राई कीजिए और अपने व्यूज़ और एक्सपीरियंसेस नीचे कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिए। रेसिपी अच्छी लगी है तो please like, share and subscribe. See you again with another interesting recipe. Till then goodbye and stay safe.